Hi guys, welcome back to the video. तो हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं आज का daily LeetCode challenge. It's pretty easy. तो uh, हम लोग देखते हैं कि हम कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। तो हमें अगली नंबर फाइंड करना है। अगली नंबर किसको बोलते हैं? जिसके प्राइम फैक्टर्स लिमिटेड है टू, थ्री और फाइव तक, ठीक है। इसको अगली नंबर बोल दे, फेयर नंबर बोल दे, इस पे ध्यान नहीं देना है, बस आपको इस डेफिनेशन पे ध्यान देना है कि ये डिफाइन किस चीज को कर रहा है, ठीक है। उसने क्या बोल, आ, बोला है, जैसे कोई भी नंबर है तो अगर प्राइम फैक्टर्स क्या है, जो नंबर उसको डिवाइड करते हैं वो सिर्फ टू, थ्री और फाइव तक ही लिमिटेड हैं, तो हम क्या करेंगे, उसको अगली नंबर मान लेंगे और ट्रू रिटर्न कर देंगे, वरना हम रिटर्न कर देंगे फॉल्स। एग्जाम्पल के तौर पर आप ये देखो, टू फाइव टू जीरो मैंने लिया, ठीक है, उसको सबसे पहले मैंने टू से डिवाइड करा, ठीक है, तो वन टू सिक्स जीरो आया। फिर मैंने उसको टू से डिवाइड करा तो सिक्स थ्री जीरो आया। फिर मैंने सिक्स थ्री जीरो को टू से डिवाइड करके देखा, थ्री फिफ्टीन आया। फिर थ्री फिफ्टीन को टू से डिवाइड करके देखा, नहीं हुआ, तो मैं थ्री पे शिफ्ट कर गया। फिर मैंने थ्री से डिवाइड करके देखा, फिर क्या आया थ्री फिफ्टीन का वन हंड्रेड फाइव। फिर वन हंड्रेड फाइव को डिवाइड करके देखा थ्री से तो थर्टी फाइव आया, ठीक है। फिर थर्टी फाइव को थ्री से डिवाइड करके देखा, नहीं हुआ, तो मैंने क्या किया, उसको फाइव से डिवाइड किया थर्टी फाइव को, तो आया सेवन। अच्छा, अब सेवन को ना तो मैं टू से डिवाइड कर सकता, ना तो मैं तीन से डिवाइड कर सकता, ना तो मैं पांच से डिवाइड कर सकता, ठीक है। तो अब मैं इसको किसी इन तीन नंबर से डिवाइड नहीं कर सकता हूं, तो मैं इस ये सेवन जो नंबर है ये किसी से नहीं हो सकता डिवाइड, तो मैं रिटर्न कर दूंगा फॉल्स, मतलब टू फाइव टू जीरो आपका अगली नंबर नहीं है। अच्छा, अगर यहाँ पे भैया five into five into one होता तो मैं क्या करता, तो मैं रिटर्न कर देता ट्रू, क्योंकि यहाँ पे वन है। अच्छा, तो बस हमें समझ में आ गई एल्गोरिथम की क्या है, ठीक है। अगर एंड में कोई भी नंबर बच रहा है जो वन के इक्वल नहीं है तो हम क्या रिटर्न कर देंगे, फॉल्स, नहीं तो हम रिटर्न कर देंगे ट्रू। अच्छा, सबसे पहले बेस केस क्या है, आ, आ, सबसे पहले बेस केस में ये लिखता हूं कि अगर एन है मेरा जो वन से ही छोटा हो जा रहा है, मतलब नेगेटिव हो जा रहा है, तो, तो फिर मैं क्या ही करूंगा, कुछ नहीं कर पाऊंगा ना, फिर तो मैं फॉल्स रिटर्न करना पड़ेगा। अच्छा, मैं रिटर्न क्या करूंगा, मैं रिटर्न करूंगा, देखो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, रिटर्न क्या करना है मेरे को। मैं आप कह रहे हो कि भैया आपने पूरा फंक्शन का कोड तो लिखा नहीं, आप पहले ही रिटर्न करवा रहे हो, ठीक है। तो रिटर्न मैं कैसे करवा रहा हूँ ये बता रहा हूँ। अगर एंड में मेरा वन है, अगर एंड में मेरा वन है, कोई आज एंड वाला नंबर मेरा, मतलब जो भी मेरा एन है, अभी मेरा एन क्या था, two five two five two zero था, फिर वन टू सिक्स जीरो हुआ, फिर सिक्स थ्री जीरो हुआ, फिर थ्री फिफ्टीन हुआ, फिर वन हंड्रेड फाइव हुआ, फिर थर्टी फाइव हुआ, फिर सेवन हुआ मेरा एन, ठीक है। अगर मेरा एन वन हो जाता है तो मैं रिटर्न करा दूंगा ट्रू, अगर एन मेरा लास्ट तक वन नहीं होता है तो मैं रिटर्न करा दूंगा फॉल्स। तो return n equals equals to one, इसका मतलब क्या है, अगर एन मेरा वन की इक्वल है तो वो रिटर्न कर देगा ट्रू, नहीं तो वो रिटर्न कर देगा फॉल्स। बस अब मुझे क्या करना है, मुझे कुछ नहीं करना है, हर स्टेप पे चेक करना है। अगर एन ग्रेटर देन जीरो है and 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 modulus two equals equals to zero है तो मैं रिटर्न कर दूंगा ट्रू।
ठीक है, और सिमिलरली मैं थ्री के लिए कर दूँगा और फाइव के लिए कर दूँगा, ठीक है। बेसिक मैथ्स है यार, इतना तो समझ में आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, अगर मेरा नंबर ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है, मैं जैसे मैंने टू फाइव टू जीरो को टू से कैसे डिवाइड करा, ये टू फाइव टू जीरो मेरा ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए और टू से डिविजिबल होना चाहिए, तभी तो मैं इस इससे मैं डिवाइड कर पाऊँगा, इससे मैं डिवाइड कर पाऊँगा, किससे कर पाऊँगा डिवाइड, टू से, n equals to n by two, ठीक है। फिर अगर मेरा नंबर ग्रेटर देन जीरो है, अगर मेरा नंबर यहाँ पे ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है, और इसका मॉडुलस थ्री से क्या आ रहा है, मॉडुलस थ्री से निकालने का मतलब अगर मैं इसको थ्री से डिवाइड करूँ तो उसका रिमाइंडर जीरो आ रहा है, तभी तो मैं थ्री से डिवाइड कर पाऊँगा, n equals to n divided by three. Similarly similarly n equals to n divided by five, बस हो गया कोड। रन करके देखते हैं, तो सबमिट करके देखते हैं, इट्स एक्सेप्टेड। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया हो, और समझ में आया तो इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, और मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। All the very best.